Hello friends, welcome to HDDKAR, मैं हूँ आपका दोस्त प्रभाकर, आज हम डिसकस करेंगे 5 October 2021 से related most important current affairs, तो आप इस lecture को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, इसके अंत में हम पुराने current affairs का revision भी करने वाले हैं, और इसके अंत में हम आपसे कुछ question भी पूछेंगे, तो उनके answer आपको comment box में जरूर देना है, चलिए friends, इस lecture को शुरू करते हैं, शुरू करने से पहले आपको बता दें, कि अगर आपको इसका पीडियाप चाहिए, तो हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन कर लीजीगा, जिसका लिंक आपको description box में मिल जाएगा, इसके अलाबा आप हमसे WhatsApp की माद्यम से भी ज कर सकते हैं, जहाँ पर आपको most important audio lecture मिल जाएगे, विना समय गवाई discuss करते हैं, आज का पहला question, पहला question है, भारतिये पुरुष टेबल टेनिस टीम ने ACI Table Tennis Championship में कौन सा पदक जीता है, तो दोस्तों, bronze medal जीता है भारतिये टीम ने, भारतिये पुरुष टेबल टेनिस टीम टीम ने ACI Table Tennis Championship में bronze medal जीता है, दोस्तों, भारतिये टीम ने semi-final में South Korea से सून ने तीन से हार करके bronze medal जीता है, ACI Table Tennis Championship दो साल में होने वाला टूनामेंट है, जो कि 1926 से आउजित किया जा रहा है, इस टूनामेंट के तहत, पुरुष एकल, महिला एकल, महिला योगल, पु इंडिया की, जिसको found किया गया था 1926 में, भर्तमान में इसके president हैं दुस्यांत चोटाला और इसके secretary हैं अरुन कुमार बनर जी, याद रखिएगा Table Tennis Federation of India, भारत में जितनी भी Table Tennis से related प्रतियोगताय होती हैं, उनको regulate कोन करता है Table Tennis Federation of India, अंगला question है, तारक महता का उल्ट घंस्यांनायक, यानि नट्टू का का, दोस्तों, तारक महता का उल्टा चस्मा के प्रसिदिक अलाकार हैं घंस्यांनायक, यानि नट्टू का का, तो उनका 77 साल की उम्र में निधन हो गया है, उनका जन्म हुआ था 12 मही 1944 को, और वे पिछले काफी समय से बीमार चल रहे थे और दोस्तों, वो कैंसर से जंग लड़ रहे थे, 20 साल 1960 में असोग कुमार की फिल्म मासूम में चाइल एक्टर के तौर पर नजर आये थे, इसके अलावा उन्होंने बेटा, तरंगा, आँखें, लाडला, क्रांती बीर, आंदोलन, बरसात, माफिया, चाइना गेट, तेरे नाम जैसी फिल्मों में काम कर चुके हैं, अंगला कोश्चन है, इंपोर्टेंट कोश्चन है, ध्यान से सुनना है आपको, किस राज में ब्यापक रूप से उत्पादित किये जाने वाले चावल की एक खास किस्म, बाडा कोलम को GI टैग दिया गया है, तो ये बाडा कोलम दे चावल पाया जाता है महराश्च में, दोस्तो महराश्च के पालगर जले की बाडा मैं व्यापक रूप से उत्पादित की जाने वाले चावल की एक खास किस्म है बाडा कोलम, तो उसे हाली में GI टैग दिया गया है, बाडा कोलम चावल को सामाने तोर पर जिनी या जिन चावल के नाम से जाना जाता है कहां महराष्ट में यह पालगर के बाड़ा टहसील में मुख तोर पर उगाया जाता है दोस्तो इस चावल का दाना सफेद रंग का होता है अंगला कुश्यन है ध्यान से सुनियेगा हाली में अरुनाचल प्रदेश के कितने जिलों में ससस्त्र घोसित कर दिया गया है अब वो तीन जिले कौन कौन से हैं तो आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है तिरे चांगलांग और लॉंग डिंग ये तीन जिले हैं जिनको असांतर छेत्र घोसित किया गया है इसके अलाबा दो थाने भी हैं जिनको असांतर छेत्र घोसित किया गय दोस्तो एक अक्टूबर 2021 से लेकर के 31 मार्च 2022 तक इन्हें आसांत छेत्र घोसित किया गया है। दोस्तो बात आई है अरुणाचल प्रदेश की तो अरुणाचल प्रदेश के बारे में कुछ बाते डिसकस कर लेते हैं। दोस्तो यहां की जो खेती है यहां की अर्थववस्ता खेती पर आधारे थे और यहां पर जूम खेती की जाती है। तो दोस्तो जो यहां की अर्थववस्ता है यहां की अर्थववस्ता है वह जूम खेती पर आधारे थे। इसके उत्तर में यानि अर्वनाचल प्रदेश के उत्तर में चीन, उत्तर पूर्व में तिबद, दच्छड में असम और पूर्व में म्यामार और पश्यम में भूटान देश लगे हुए हैं। तो यह थी कुछ जानकारी अर्वनाचल प्रदेश के बारे में। प्रतियोगता में पहली बार सिलवर मेडल अपने नाम किया है। भारती टीम गोल्ड मेडल लेने से चुक गई और उसे फाइनल में रूस के हातों 0-2 से हार का सामना करना पड़ा था। यूक्रेन और जॉर्जिया तीसरे स्थान पर रहकर इन्होंने कांस पड़क हासिल किया है। यानि दोस्तो ध्यान से सुनिएगा जो फिड़े विश्व महिला टीम सत्रंज चेंपियनसिप प्रतियोगता हुई है उसमें पहले इस्थान पर रूस रहा है, दूसरे इस्थान पर भारत और तीसरे इस्थान पर यूक्रेन और जॉर्जिया सेक्त रूप से रहे हैं। दोस्तो भारत का विश्व टीम सत्रंज चेंपियनसिप में या पहला पदक है। दोस्तो इस टीम में कौन-कौन लोग सामिल थे तो ध्यान से सुनिएगा डी हरिका, आर बैसाली, तानिया सचदेव और मेरी अन गॉम्स ये लोग इस टीम में सामिल थे तो इन ही की टीम ने सुटिय लेंड में और इसके सदस हैं 195. दोस्तो इंटरनेशनल चेस फेडरेशन को वर्ल्ल चेस फेडरेशन की नाम से भी जाना जाता है। अब इंटरनेशनल चेस फेडरेशन का काम क्या होता है? यानि जितने भी फेडरेशन इससे जुड़े हुए हैं, कितने फेडरेश विश्व में कौन सा सप्ता है मनाया जाता है तो यह सप्ता है मनाया जाता है विश्व अंत्रिक्ष सप्ता है ध्यान से सुनियेगा चार अक्टूबर से दस अक्टूबर के बीच में विश्व अंत्रिक्ष सप्ता है मनाया जाता है दोस्तो चार अक्टूबर से दस अक्टू इसको यादग किया गया था तो इसको याद करने के लिए है हम 4 अक्टूबर से 10 अक्टूबर तक विस्व अंत्रिक्स सप्ताय गता है अब बात करते हैं दोस्तो इस पूत्निक फष्ट की तो 4 अक्टूबर को सन 1967 में सोवियत संग ने पहला मानव निर्मित उपगरह इस पूतनिक फश्ट अंतरिक्ष में भेजा था यानि आप ध्यान से सुनियेगा कि इस दुनिया का यानि इस पूरे विस्व का पहλα उपग्रह कौन था इस पूतनिक फश्ट जिसे सोविय संग ने लौंझ किया था दूतिये बिसुयोद्ध के बाद सोवियस संग के द्वारा अंतरिक्ष की कक्षा में भेजा गया पहला कृतिम उफग्रह अमेरिका की आँखों में किरकिरी बन गया था क्योंकि अमेरिका सुपर पावर मनना चाहता था लेकिन सोवियस संग ने उसके मनसूमों पर पानी फिर दिया था और सोविय संग ने इस पूतनिक फर्ष्ट को लॉंच कर दिया जिससे अंतरिक्ष में सोविय संग का जलवा हो गया दोस्तों यह उफगर है 29,000 किलोमीटर प्रती घंटे की रप्तार से 96.2 मिनिट में प्रत्वी की एक अच्छा का चकर पूरा कर लेता था इस पूतनिक फर्ष्ट को जब से लॉंच किया गया था इसने 21 दिनों तक ही काम किया है और 26 अक्टूबर 1967 तक इसकी बैटरी खत्म हो जाने की वज़य से इसने काम करना बंद कर दिया था दोस्तों खत्म होने से पहले यह प्रत्वी की कक्षा में 14,000, sorry 1440 चकर लगा चुक किस केंद सासित प्रदेश में विश्ट का सबसे बड़ा खादी राष्टिय ध्वज फैराया गया है तो यह फैराया गया है लद्दाक में दोस्तों लद्दाक के लेह में उपराजपाल आरके माथोर ने विश्ट का सबसे बड़ा खादी राष्टिय ध्वज फैराया है ये कुशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसमें स्टार कर लीजेगा, क्योंकि यहाँ से कुशन पूछा जा सकता है। जब यह धोज फैराया गया था, तो इस अउसर पर थल सेना के प्रमुक मनोज मुकंद नर्माने भी उपस्तित थे। यह धोज 225 फिट लंबा है और 1500 फिट चोड़ा है, इसका बजन 1400 किलोग्राम है और यह धोज 37,500 वर्ग फुट छेत्र को कबर करता है। इस धोज को तयार करने में 49 दिन लगे थे। अगला कोशन है, इंपोर्टन कोशन है, हाली में किसके द्वारा दूरंड कफ फुटवाल टॉफी को जीता गया है। इस कोशन में आप इश्टार कर लीजेगा और इसको आप नोट कर लीजेगा। दूरंड कफ फुटवाल टॉफी 2021 को किसने जीता है तो ध्यान से ये जीता है FC गोवा ने यानि FC गोवा के द्वारा डूरंड कफ फुटवाल टॉफी को जीता गया है 2021 में दोस्तो FC गोवा ने मोहमधन स्पोर्टिंग को एक सुनिस से हरा कर पहली बार डूरंड कफ फुटवाल टूर्नामेंट को जीत लिया है गोवा के लिए बिजई गोल किया था कप्टान एडुआर्डो वेडिया ने जो कि उन्होंने 105 में मिनिट में गोल दागा था दोस्तों गोवा को जीत के साथ 40 लाख रुपए मिले हैं और स्पोर्टिंग को 20 लाख रुपए का पुरुसकार दिया गया है डूरंड कप प्रतियोगता का आयुजन भारत में होता है और यह भारत में फुटवाल का सबसे पुराना टूर्नमेंट है सन 1888 में सिमला में भारत में पहली बार फुटवाल प्रतियोगता यानि डूरंड कप आयुजित हुई थी आज भी यह खेल दुनिया की दूसरी सबसे पुरानी फोटवाल प्रतियुकता है दोस्तो डूरंड कप 2021 में 5 शितंबर से 3 अक्टूबर तक कोलकाता में आज़ुद किया गया था और यह डूरंड कप का 130 वा संस्क्रंड था 2019 में आए खिताब गोकुलम केरल ने मोहन बागान को हरा कर जीता था दोस्तो 2020 में इसका आयजन कोबिट के कारण नहीं किया गया था लेकिन 2021 में इसका आयजन किया गया और FC गोवा ने इसको जीता है दोस्तो अब हम रिवीजन वाले कोशन डिसकस कर लेते हैं तो ध्यान से सुनिएगा इसमें हम करेंट अफेस को रिवीजन कर रहे हैं हाली में किस प्रसिद्ध पत्रकार को 2021 का फुकु ओका पुरुसकार से सम्मानित किया गया है उनका नाम है पी साइना क्या है दोस्तो पी साइना जिन्हें फुकु ओका पुरुसकार दिया गया है जो कि जापान का एक पुरुसकार है अंगला कुशन है विस सोसल मीडिया दिवस किस दिन मनाया जयता है तो विस सोसल मीडिया दिवस मनाया जयता है 30 जून को केंसरकार ने किस देश से बिना लाइसेंस के जून 2020 तक आलू के आयात को मंजूरी दी है तो उस देश का नाम है भूटान हाली में साउध अफरीका के किस पूरवर राष्ट पती को अदालत की आववानना के लिए 15 मार जेल की सजा सुनाई गई है तो उनका नाम है जैकब जुवा किस केंद्रिय मंत्री ने 29 जून को मद्ध प्रदेश के इंदोर में एसिया के सबसे वड़े यानि सबसे लंबे हाई स्पीड टेस्ट ट्रेक का वर्शुल उधगाटन किया है तो उस केंद्रिय मंत्री का नाम था प्रकास जावडेकर तो दोस्तो इस प्रकार से हमने कुछ current affairs को revision किया है अब हम उन प्रसनों की बात करेंगे जिनके जबाब आपको comment box में देना है तो पहला question है table tennis federation of India की स्थापना कभ हुई थी दूसरा question है table tennis federation of India के बरतमान में president कौन है तीसरा question है अरुनाचन प्रदेश के बरतमान में मुख्यमंत्री कौन है चोथा question है फिडे का मुख्याला कहा है और बरतमान में लद्दा के उपराजपाल कौन है तो इन पांच प्रसनों की जबाब आप comment box में जड़ू दीजीगा अब हम वो नाम भी discuss कर लेते है जिन्होंने कल के answer बहुत ही सठीक दिये है यह वो लोग हैं जिन्होंने कल के answer बहुत ही सठीक दिये है दोस्तो आप भी answer दीजीगा हमें इंतजार रहेगा आपके answer का आप हमें खबरिया पर follow कर ले वहाँ पर आपको most important audio lecture मिल जाएगे, इसके अलाबा आपको मेरा modern Indian history का audio course भी मिल जाएगा, तो आप उसको बहुत ही कम कीमत पर purchase कर सकते हैं, दोस्तों आप राजा गुप्ता को अनेकेडवी पर follow कर लिजगा, वहाँ पर आपको उनकी special classes, live classes मिल जाएगी, और इसके अलाबा अनेकेडवी पर आप कोई भी course purchase करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप एक referral code यूज़ करिएगा, राजा नमबर मा, जैसे ही आप ये referral code यूज़ करेंगे, आपको उस course में छूड़ देजी जाएगे, चलिए friends, इस lecture को यही पर समाप्त करते हैं, अगर आपको ये lecture पसंदा है तो like कर दीजेगा, दोस्तों को share कर दीजेगा, मिलते हैं next lecture में, जै हिंद वंदे मातरम।